हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं स्वागत करता हूं आपके मेरे चैनल पर जिसका नाम है Legal Pedagogy. दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट Current Affairs को फ्रॉम जनवरी मंथ। जैसे कि आप जानते हैं Current Affairs काफ़ी ज़्यादा वास्ट होते हैं, काफ़ी सारे इवेंट्स होते हैं, पर इस सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे खाली उन Current Affairs को जहां से आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। और उसके अलावा हम एक लाइव बैच ला रहे हैं Current Affairs का फिफ्टींथ ऑफ फरवरी से, जिसमें हमारा ऑब्जेक्टिव रहेगा, मोटिव रहेगा कि हम उन इवेंट्स को कवर करें जहां से क्वेश्चंस आते हैं किसी भी law entrance एग्जामिनेशन में। उसके अलावा पॉलिटी का बैच, इंग्लिश का बैच, लॉ का बैच, मैथ्स का बैच ऑलरेडी रन किया जा रहा है। अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप इस पर्टिकुलर नंबर से वो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन Legal Pedagogy को डाउनलोड कर कर स्टोर सेक्शन से भी सारी रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की जा सकती है। पर कोई भी एंट्रेंस ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कोचिंग में इनरोल करके ही क्रैक होता है, आप अपनी मेहनत से भी उसको क्रैक कर सकते हैं, बस कोचिंग से आपको एक अच्छी डायरेक्शन मिल जाती है। तो दोस्तों, पहला इंपॉर्टेंट इवेंट है कि एपी सिंह नए वाइस चीफ बनाए गए हैं इंडियन एयरफोर्स के। उसके अलावा स्टैटिक जी के रिलेटेड इससे सवाल क्या पूछा जा सकता है कि हमारे भारत की जो एयरफोर्स है वो विश्व में चौथे नंबर पे आती है। It is the fourth largest air force in the world. और हमारे इंडियन एयरफोर्स का हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है? हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में। और इसका मोटो क्या है? इसका मोटो है touch the sky with glory. तो ये सारी बातें भी आपको याद रखनी है। अगला है दोस्तों कि अभी हाल ही में हमारे देश ने सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे सेलिब्रेट किया, तो उत्तराखंड का जो टैबलियो था उसको फर्स्ट प्राइज मिला, उसको बेस्ट टैबलियो का अवार्ड मिला। दूसरे नंबर पर रहा दोस्तों महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पे रहा उत्तर प्रदेश। उसके साथ ही साथ पीपल चॉइस अवार्ड में बेस्ट टैबल्यू मिला गुजरात को, तो ये भी आपको याद रखना है। तो इसके अलावा कि उत्तराखंड को बेस्ट टैबल्यू का अवार्ड मिला, आपको ये सारी बातें भी याद रखनी है। और इसी रिपब्लिक डे परेड में दोस्तों पहली बार अग्निवीर्स ने पार्टिसिपेट किया। उसके साथ ही साथ बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट, जो लोग मार्च करते हैं, अलग-अलग फोर्सेस वाले लोग मार्च करते हैं, उसमें बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट मिला पंजाब रेजिमेंट को। और इसी रिपब्लिक डे परेड में दोस्तों छह पद्म विभूषण अवार्ड्स दिए गए, नौ पद्म भूषण अवार्ड्स दिए गए और इक्यानवे पद्मश्री अवार्ड्स दिए गए। और पद्म विभूषण में एक नाम समाजवादी पार्टी के फाउंडर मुलायम सिंह यादव जी का भी रहा। तो ये फैक्ट्स भी आपको याद रखकर जाने हैं।
अगला सवाल है दोस्तों विद रिलेटेड टू इकोनॉमिक्स, तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो कि जिसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में, उसने बोला है कि भारत की जो इकोनॉमी है, भारत की जो अर्थव्यवस्था है, वो 2023 में 6.1% से ग्रो करेगी एज पर देयर प्रेडिक्शन। उसके अलावा एक और सर्वे है जो आईएमएफ पब्लिश करता है हर साल में दो बार, उसका नाम है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। तो कई बार सवाल आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक नाम का सर्वे कौन सी ऑर्गेनाइजेशन रिलीज करती है, तो उसका नाम है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। दोस्तों हाल ही में जो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने अनाउंस किया है कि विशाखापट्टनम एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश में अब तीन राजधानियां होंगी, लेजिस्लेटिव कैपिटल होगी अमरावती, एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी विशाखापट्टनम और जुडिशियल कैपिटल होगी कुर्नूल। तो ये बातें आपको याद रखकर जानी है। दोस्तों हाल ही में FIH hockey world cup हुआ था, हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था उड़ीसा में, भुवनेश्वर में। तो दोस्तों उसको जीता है जर्मनी ने और जर्मनी ने बेल्जियम को हराया पेनल्टी शूटआउट्स में 5-4 से। तो रनर्स अप रहा बेल्जियम और ये खिताब जीता है जर्मनी ने। अब जर्मनी से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स जो आपको याद रखने वो ये है कि ये यूरोप में सबसे दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री मानी जाती है रशिया के बाद। जो जर्मनी के प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है फ्रैंक वॉल्टर। जो कैपिटल है जर्मनी की वो है बर्लिन और जो करेंसी इस्तेमाल की जाती है जर्मनी में वो है यूरो। तो दोस्तों ऐसे आपको स्टैटिक जीके या जीएस का पोर्शन रिलेट करते हुए पढ़ के जाना है Current Affairs से, क्योंकि सवाल स्टैटिक जीके से भी आएंगे, तो हम Current Affairs को रिलेट करना है स्टैटिक जीके से, तो ये बात भी आप ज़रूर याद रखें। अगला है दोस्तों कि पहली बार under 19 T twenty women world cup organise कराया गया था साउथ अफ्रीका में। तो दोस्तों उसको जीता है हमारी देश की महिलाओं ने। तो इंडिया ने दोस्तों अंडर 19 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता 2023 में, जो कि हुआ साउथ अफ्रीका में। और उसके प्लेयर ऑफ द मैच कौन रही? उसकी प्लेयर ऑफ द मैच रही टीटा साधु। और इस T twenty women cricket team की मेज़बानी कौन करी थी, मतलब इसको कैप्टन कौन थी इसकी, उनका नाम था शेफाली वर्मा। तो ये बात भी आपको याद रखकर जानी है। अगला है दोस्तों क्रिकेटिंग रिलेटेड न्यूज़, वो है कि युजवेंद्र चहल जो कि स्पिनर है, इंडिया की तरफ से खेलते हैं, वो हाईएस्ट विकेट टेकर बने हैं भारत की तरफ से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में हाईएस्ट विकेट टेकर इंडिया की तरफ से बने हैं युजवेंद्र चहल।
अगला सवाल है दोस्तों, रिसेंट की न्यूज़ है कि जो मुगल गार्डन्स राष्ट्रपति भवन में मौजूद हैं उनका नाम अब बदल कर रख दिया गया है अमृत उद्यान। तो आपसे ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जा सकता है कि मुगल गार्डन का नाम क्या रख दिया गया है। अब नाम रख दिया गया है अमृत उद्यान। ये दोस्तों फरवरी से लेके मिड मार्च तक खुला रहता है जनरल पब्लिक के लिए, तो पूरा हॉर्टिकल्चर रिलेटेड लोग वहां से इंफॉर्मेशन गैदर कर पाते हैं। अगला है दोस्तों टेनिस रिलेटेड न्यूज। नोवाक जोकोविक ने दोस्तों स्टेफेनोस को हराकर अपना दसवां ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब जीता है और ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने के बाद इनके पास 22 ग्रैंड स्लैम्स हो गए हैं। ये 22 ग्रैंड स्लैम्स जीत चुके हैं और इसको बाद जीतने के बाद इन्होंने बराबरी कर ली है राफेल नडाल की। तो राफेल नडाल के पास भी 22 ग्रैंड स्लैम्स हैं। वैसे ही नोवाक जोकोविक ने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने के बाद उन 22 ग्रैंड स्लैम्स को इक्वल कर दिया है as compare to Rafael Nadal. और उसके साथ ही साथ अगर विमेन सिंगल की बात करें तो विमेन सिंगल जीता है आर्यना सबालेंका ने। तो ये दो बातें हैं जो आपको याद रखनी है। और ऑस्ट्रेलियन ओपन किस कोर्ट पर खेला जाता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर। हार्ड कोर्ट पर ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है। तो ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है। दोस्तों भारत की तरफ से पहला मिशन भेजा जाएगा सूर्य पर, सन पर 2023 में जून के आसपास। इस मिशन का नाम क्या है? इस मिशन का नाम है आदित्य एल वन। तो इसरो की तरफ से भेजा जाएगा। तो इसरो रिलेटेड कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं कि इसरो दोस्तों बना था 1969 में। इसरो के फाउंडर थे विक्रम साराभाई और अभी करंट चेयरपर्सन है इसरो के श्रीधरा सोमनाथ। उसके साथ ही साथ दोस्तों इसरो ने पहली सैटेलाइट जो लॉन्च की थी वो थी आर्यभट्टा। और किस ईयर में लॉन्च की गई थी? वो लॉन्च की गई थी इन द ईयर 1975। इसरो का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। तो ये और इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको याद रख के जानी है। दोस्तों हाल ही में ऑस्कर नॉमिनेशन अनाउंस किए गए थे, तो पहली एशियन बनी है एम मिशेल योहान। मिशेल योहान पहली एशियन बनी है जिनको नॉमिनेट किया गया है in the category of best actress in Oscars. तो ऑस्कर्स में पहली बार एशिया की तरफ से किसी को बेस्ट एक्ट्रेस के लिए नॉमिनेशन मिला है, उनका नाम है मिशेल योहा। और किस मूवी के लिए मिला है? मूवी का नाम है the everything everywhere all at once. तो मूवी का नाम भी याद रखना है, इनका भी नाम याद रखना है। और हमारी देश से भी एक बहुत प्राउड मोमेंट है, नाटो नाटो करके जो गाना है आर आर मूवी का, उसको भी नॉमिनेशन मिला है इस साल ऑस्कर्स के लिए। और एक इंडिया की डॉक्यूमेंट्री है जिसका नाम है ऑल that breathes, ये भी नॉमिनेट हुई है ऑस्कर के लिए। तो आपको ये दो फैक्ट्स इंडिया रिलेटेड याद करके जाने हैं, इंपॉर्टेंट हैं, और मिशेल योहा का नाम भी याद करके जाना है।
दोस्तों, पहली make in India nasal vaccine बनी है कोविड को फाइट करने के लिए, जिसका नाम है इनकोवैक। और ये किसने डेवलप की है? ये डेवलप की है भारत बायोटेक ने। तो पहली बार भारत में नेजल वैक्सीन मिली है कोविड के खिलाफ लड़ने के लिए, जिसको भारत बायोटेक ने डेवलप किया है। वैक्सीन का नाम है इनकोवैक। दोस्तों, हाल ही में न्यूजीलैंड के साथ जो सीरीज हुई उसके बाद Mohammed Siraj number one ODI bowler बन गए हैं। इससे पहले एक भारतीय बॉलर और थे जो नंबर वन पोजीशन पर आए थे, उनका नाम था जसप्रीत बुमराह। पर हाल ही में Mohammed Siraj number one ODI bowler बने हैं। उसके साथ ही साथ सूर्य कुमार यादव को ICC men's T twenty international cricketer of the year 2022 का खिताब मिला है। तो सूर्य कुमार यादव को T twenty cricketer of the year का अवार्ड दिया गया है 2022 के लिए। और इंडिया दोस्तों नंबर वन ओडीआई टीम बनी है आईसीसी रैंकिंग्स में न्यूजीलैंड को हराने के बाद। तो ये सारे ही फैक्ट्स हैं जो आपको याद रख के जाने हैं। अगला सवाल है दोस्तों जल जीवन मिशन से। तो जल जीवन मिशन एक सेंट्रल गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड मिशन है जिसका एम है कि वो टैप वाटर सप्लाई करना चाहते हैं 2024 तक हर एक गांव में। तो ये बात आपको याद रखनी है, आपसे सवाल ये पूछ सकता है कि वो कौन सा मिशन है जिसका उद्देश्य है टैप वाटर सप्लाई करना पूरे रूरल इंडिया में 2024 तक। तो उसका नाम है जल जीवन मिशन। और किस मिनिस्ट्री के अंडर ये आता है? ये आता है जल शक्ति मिनिस्ट्री के अंडर। और कब लॉन्च हुआ था? ये लॉन्च हुआ था 2019 में। अगला है दोस्तों इंटरनेशनल एजुकेशन डे 24 जनवरी को मनाया गया। ये इंटरनेशनल एजुकेशन डे है जो अनाउंस किया था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 3 दिसंबर 2018 को। वहां पर एक मीटिंग में यह अनाउंस किया गया था by the United Nation General Assembly कि 24 जनवरी को हर साल इंटरनेशनल एजुकेशन डे मनाया जाएगा। पर अगर आपसे पूछा जाए नेशनल एजुकेशन डे कब होता है, हमारे देश का एजुकेशन डे कब होता है, तो वो होता है दोस्तों 11 नवंबर पर। और इस साल की इंटरनेशनल एजुकेशन डे की थीम क्या थी? थीम थी to invest in people, prioritise education. तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स। ये पार्ट वन था जनवरी का और सब्सिक्वेंट पार्ट्स इसी चैनल पर आएंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा दें। Thank you so much.